गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास एट्थ का जो चैप्टर है थर्टीन, उसकी एक्सरसाइज जो है हमारी thirteen point one. Okay, thirteen chapter direct and inverse proportion, उसका क्वेश्चन नंबर जो हमारा है नाइन, उसको हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है। A five metre sixty centimetre high, कह रहे हैं फाइव मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर जो हाई है vertical pole, एक वर्टिकल मतलब एक सीधा खड़ा पोल है, कास्ट अ शेडो मतलब वो एक शेडो मतलब कि इसकी परछाई जो हो रही है कितनी है, three metre twenty centimetre long, ठीक है। तो ये जो ये फाइव मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर दे रखा है, पहले इसको हमें एक सेम यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, या तो आप मीटर में कन्वर्ट कर ले या इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर ले। ऐसे ही इसको ही या आप मीटर में कन्वर्ट करें या फिर आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें, ये आपको करना पड़ेगा same. Find at the same time हमें क्या फाइंड करना है, पहला पार्ट और दो पार्ट दे रखे हैं, the length of the shadow cast by another pole. फिर कह रहे हैं एक दूसरा पोल है, ये भी टेन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर दे रखा है और इसकी शेडो निकालनी है, तो इसकी यूनिट जो सेम करनी पड़ेगी, ठीक। तो हम क्या करेंगे, इसको मीटर को हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो वो कन्वर्जन मैं आपको बता दूंगा। तो इसका पहले हम बॉक्स बना ले रहे हैं। हमारे पास जो कैटेगरीज है, दो कैटेगरी हैं हमारे पास, ठीक है। तो कैटेगरी हमारे पास जो दो हैं इसमें क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक, वो लिख दे रहा हूँ यहाँ पर मैं आप लोग को। बॉक्स बनाने का फ़ायदा क्या है, हमारी जो है हमारा जो फॉर्मूला है वो इजी लग जाता है। इसमें एक हाइट ऑफ पोल है, ठीक है, हम लिख लेते हैं इसको इन सेंटीमीटर, ठीक है, हम कन्वर्ट कर लेंगे। और दूसरी है length of shadow, length of shadow, ये भी हम क्या करेंगे सेंटीमीटर में, ठीक है। अब हमारे पास जो पहला केस है, <clears throat> देखो जो फाइव मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर में दे रखा है, ये क्या है, इसकी हाइट ऑफ द पोल दे रखी है, हाइट ऑफ द पोल। तो ये जो फाइव मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर इसको हमें कन्वर्ट करना है, तो हमारे पास ट्रिक है, कहाँ है दिल्ली में डॉन का मकान, ये इसके पीछे एम एम आ जाएगा इनके पीछे, ठीक है। अगर तो हम ऊपर को और एक एरो नीचे को, ठीक है, ऊपर को जाएंगे डिवाइड करेंगे, नीचे को आएंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो हमें मीटर से सेंटीमीटर में आना है, तो one jump two jump, two jump मतलब हंड्रेड, हंड्रेड से हमें क्या करना है, इसको फाइव मीटर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है और प्लस ये क्या है सिक्सटी, ठीक है। ये हो गया five hundred plus sixty equal to five hundred sixty centimetre में हमारा ये कन्वर्ट हो गया, ठीक। तो हम यहाँ सेंटीमीटर में लिखते हैं फाइव हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। आपको समझ आएगा कैसे कन्वर्ट करा है। ऐसे ही हमारा जो इसका जो है, इसकी जो लेंथ दे रखी है यहाँ पर क्वेश्चन में थ्री मीटर, Three metre twenty centimetre दे रखी है। तो हमें मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, ये तो ऑलरेडी सेंटीमीटर में से टच नहीं करेंगे हम लोग। तो फिर से दो jump, one jump, two jump, मतलब थ्री इंटू हंड्रेड और प्लस ट्वेंटी, क्योंकि ये ऑलरेडी सेंटीमीटर में three hundred plus twenty, three twenty centimetre आ गया। तो ये हमारा क्या हो गया, इसकी लेंथ कितनी है, थ्री ट्वेंटी सेंटीमीटर। ठीक, अब इसका जो अगला पार्ट है, पहला वाला पार्ट, <clears throat> उसे पढ़ लेते हैं। The length of the shadow can be the find the find the length can find the same time the length of the shadow cast by another pole. एक पोल है उसकी है ten metre fifty centimetre high है, तो ये यहाँ पर हाइट दे रखी है, इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा टेन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर। तो आपको पता है ये सेंटीमीटर में है, इसको टेन मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना, हमारा ये टेबल यूज़ करना है हम लोगों ने यहाँ पर। तो देखो हमारा टेबल कितनी जंप मीटर से वन टू जंप, तो नीचे को आ रहे हैं मल्टीप्लाई, इसका मतलब टेन को फिर हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना और ये उसमें प्लस हो जाएगा, ये हमारा थाउजेंड हो गया प्लस फिफ्टी, तो ये वन थाउजेंड फिफ्टी सेंटीमीटर हमारा हो गया। तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वन थाउजेंड फिफ्टी सेंटीमीटर हमारी आ गई। अब ये जो वैल्यू हमारी ये हमें निकालनी है, हमने ऑलरेडी आपको बताया ऊपर वाले को हमने एक्स ले लिया, नीचे वाले को हमने वाई ले लिया। ये एक्स वन हो गया, ये हमारा एक्स टू हो गया, ये हमारा वाई वन हो गया और ये हमारा वाई टू। वाई टू हमारा मिसिंग है तो हम इसे निकालेंगे। हमें कौन सा फॉर्मूला लगाना है, Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला लगाना है, जो आप अभी तक लगाते आ रहे हैं, तो वही हम लगा ले रहे हैं यहाँ पर। X one upon Y one equal to X two upon Y two. अब एक्स वन हमारा, मैं वैल्यू पुट कर दे रहा हूँ इसका, ये है फाइव सिक्सटी, वाई वन हमारा है three twenty equal to X two हमारा है one zero five zero upon Y two. ठीक, अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये यहाँ चला जाएगा और ये इस जगह पे आ जाएगा और ये हमारा इधर चला जाएगा। तो वाई टू की वैल्यू निकालनी है one zero five zero into three twenty upon five sixty, zero से जीरो कैंसिल हो गया। ठीक है, अब ये फिफ्टी सिक्स और थर्टी टू किसके टेबल में आते हैं, आप लोग को टेबल इसको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए ये दोनों। ठीक है, फिफ्टी <coughs> फिफ्टी सिक्स हमारा, ये हमारा सेवन के टेबल में आता है, सेवन एट जा, और एट के टेबल में भी आता है एट सेवन जा, और ये एट फोर जा एट सेवन जा। ठीक है, और ये हमारा जो सेवन है ये बन जाए, इसको काट के देखते हैं इसके सिंप्लीफाई हो पाता है कि नहीं पाता है। ठीक है, तो जो हमारा सेवन जा जा रहा था तो सेवन वन जा काट के देख लेते हैं, सेवन वन जा और ये सेवन वन जा और थ्री फाइव जा थर्टी फाइव और जीरो आ गया। ठीक, इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे हम दोनों की, तो ये हमारा क्या आ गया यहाँ पर, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके one fifty into four zero और फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी और ये four six six, six hundred. तो वाई हमारा क्या आ गया, सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर आपका आ चुका है। ठीक है, ये तो इसका पहला पार्ट है। इसके बाद इसका हम <coughs> क्या करेंगे, सेकंड पार्ट करेंगे। ठीक है, सेकंड पार्ट का हमें क्या है, टेबल फिर से बनाना पड़ेगा क्योंकि वो उसमें वैल्यूज़ हैं, यही वैल्यूज़ हैं, बट ये वैल्यू जो है इसकी ये चेंज है, ये नहीं ले रखा है, इसकी कुछ और लेना पड़ रहा है। तो सेकंड पार्ट को हम टेबल बना ले रहे हैं इसका, इसका टेबल बना ले रहे हैं। बाकी तो सेम है इस चीज़ में, इसमें थोड़ा सा ही फ़र्क है, ठीक है। ये सब सेम है। ये है हाइट, हाइट ऑफ पोल, ठीक है, और लेंथ ऑफ शेडो, ठीक, लेंथ ऑफ शेडो, ये आप लिख लेना, सेम स्पेलिंग है। ये वैल्यू हमें सेम कॉपी करनी पड़ेगी यहाँ पर, ठीक, सेंटीमीटर में, ये भी सेंटीमीटर में, और ये थ्री ट्वेंटी सेंटीमीटर है। इसमें कह रहे थे हाइट ऑफ द पोल दे रखी है, जब नीचे वाली है हाइट ऑफ द पोल दे रखी है, the height of a pole which cast shadow, हाँ शेडो दे रखी है, हाइट हमें ये निकालना है, और ये हमारी दे रखी है फाइव मीटर। तो फाइव मीटर को अगर हमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना, आपको पता है हमारी दो जंप लग रही है, इसको हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा फाइव हंड्रेड, ठीक है, क्योंकि ये सेंटीमीटर में है, ये सेम टेबल था ऊपर वाला और ये सेम टेबल था, ठीक है। अब क्या है, हमें सम फॉर्मूला लगाना है Direct प्रोपोर्शन का, ये वाला X one upon Y one equal to X two upon Y two, ठीक है। ये हमारा एक्स है, ये हमारा वाई है, ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये वाई वन है, ये वाई टू है, ठीक। एक्स वन की वैल्यू यहाँ मैं वैल्यू पुट करता हूँ, एक्स वन की यहाँ फाइव सिक्सटी, वाई वन की हमारी थ्री ट्वेंटी, ठीक, इक्वल टू ये हमारा अननोन है एक्स टू और वाई टू हमारा क्या है फाइव हंड्रेड। अब ये निकालना है तो ये हमारा क्रॉस मल्टीप्लाई आ जाएगा, ये हमारा यहाँ पर आ जाएगा और ये हमारा यहीं रह जाएगा, ये इसकी वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। Five sixty upon three twenty into five hundred equal to X two, zero से जीरो कैंसिल हो गया जी, और ये एट के टेबल है, एट फोर जा एट सेवन जा, ठीक। अब ये हम इसको क्या करते हैं, इसको फोर के टेबल में काटने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं पूरा जाता नहीं जाता जी, इसको फोर वन जा और फोर वन जा और यहाँ बचा हमारा वन बचेगा, तो <coughs> ये क्योंकि फोर वन जा फोर और यह फिफ्टी था हमारा, इसको ये पूरा जा पाएगा कि नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फोर वन जा फोर हो गया और वन बचा कह रही है यहाँ पर टू टेन, तो फोर के टेबल में एट आता है, टू जा फोर टू जा एट पॉइंट और फाइव जा twenty, twelve twelve point five आ रहा है। इस दोनों की मल्टीप्लाई हम कर लेंगे। अगर आपको पॉइंट हटाना है यहाँ से पॉइंट हटा सकते हैं ऐसे करके, बाद में अगर डालना है तो। और ये हमारा जो था यहाँ पर ये सेवेंटी था हमारा, क्योंकि ये जीरो यहाँ पर बचा हुआ था, मिस हो गया था, क्योंकि ये मैं जीरो मैंने यहाँ से काट दिया था और ये हमारा सेवन जा सेवेंटी आएगा। यहाँ से पॉइंट हटा लीजिए, इसके पीछे का नंबर है टेन आ गया, ये से इससे ये कट गया, बचा हमारा <coughs> यहाँ पर Seven into one hundred twenty five equal to x two. इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये आ गया थर्टी फाइव, ये fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, one यहाँ पर, और सेवन और एट, ये आ गया हमारा eight hundred seventy five centimetre equal to x two हमारा आ गया। तो ये था question number two, second part था इसका। इसके मैंने दोनों पार्ट आप लोग को मैं करके दिखा दिए हैं, यहाँ पर मैं पूरा व्यू दिखा देता हूँ वीडियो का, ठीक है। तो अगर कोई दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो आपको, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि दो पार्ट है इसलिए वीडियो थोड़ी लेंदी हो जाती है, ठीक है। और इस चैनल में बहुत सारी वीडियोस हैं, आप लोग को पसंद आएगा इस चैनल का कंटेंट, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और चैनल को फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें कि लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का डिस्कस करूँगा। तब तक के लिए bye bye, see you again, take care.